सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपको जो है अपनी इनकमिंग कॉल में प्रॉब्लम आती है, आपको कोई कॉल करता है तो आपका नंबर वहां पर नहीं लग पाता है, आपके पास कॉल नहीं आ पाती है किसी पर्सन की, आपको वो बार बार कॉल करने का ट्राई करता है बट जो है कॉल नहीं आ पाती है, या फिर जो है बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती है कॉल करने में। तो आज की वीडियो में मैं इनकमिंग कॉल से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन आपको बताने वाला हूं। यहां पर मैं आपको बहुत सारे यहां पर सेटिंग्स बताऊंगा, अगर आप उन सेटिंग को करोगे तो आपकी इनकमिंग कॉल की प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं और जान लेते हैं अगर हमें इनकमिंग कॉल की प्रॉब्लम आ रही है तो किस किस वजह से आ सकती है और कैसे हम उसको ठीक कर सकते हैं। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपके पास कौन सी कंपनी का सिम है। अगर आपके पास कॉल नहीं आ रही है किसी की तो आपको जो है क्या करना है वो मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले अपने डायलर पैड में आ जाना है। डायलर पैड में आने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर आपको थ्री लाइंस दिख रहे हैं नीचे की तरफ, इन पर क्लिक करिए और यहाँ से डायरेक्टली सेटिंग में आ जाइए। सेटिंग में आने के बाद गाइज यहाँ पर आप स्क्रॉल करके नीचे आइए तो यहाँ पर देख पाएंगे एडवांस सेटिंग, और ऊपर आप जो है इनकमिंग कॉल की सेटिंग भी देख सकते हैं अलग से। एक बार यहाँ पर इनकमिंग कॉल पर आइए और यहाँ पर जितने भी ऑप्शंस आपको दिख रहे हैं गाइज इनको सभी को जो है ऑफ रखिए। ऑफ करने के बाद बैक आइए, बैक आने के बाद एडवांस सेटिंग में आ जाइए। एडवांस सेटिंग में आने के बाद गाइज स्क्रॉल करके नीचे आइए और यहाँ पर सबसे पहले आपको दिखेगा फिक्स डायलिंग नंबर, यहाँ पर आइए। अब यहाँ पर जो है सेटिंग दिख रही है आपको फिक्स डायलिंग नंबर, ये ऑफ है, देख सकते हैं। यहाँ पर जो है डिसेबल है तो इसको डिसेबल ही रहने दीजिए। अगर यहाँ पर आपका अनेबल होगा तो उसको डिसेबल करना जरूरी है, आपको डिसेबल करके बैक आना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ही दिखेगा कॉल बेयरिंग, यहाँ पर आइए कॉल बेयरिंग पर, और यहाँ पर ये आपकी सेटिंग जो है ओपन होगी। थोड़ा सा वेट करेंगे, देख सकते हैं रीडिंग सेटिंग, यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लगेगा तो हम इसको जो है होने देते हैं। सो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर ये सेटिंग जो है यहाँ पर भी आपकी ऑफ होनी चाहिए। आउटगोइंग कॉल्स, इंटरनेशनल आउटगोइंग, यहाँ पर all incoming, incoming call while roaming, यहाँ पर जितनी भी सेटिंग्स हैं ये आपकी ऑफ होनी चाहिए, डिसेबल होनी चाहिए। अगर इनमें से कोई भी सेटिंग आपकी अनेबल होगी तो उसको डिसेबल कर दीजिए कॉल बैरिंग में जाकर। यहाँ पर डिसेबल करने के बाद जो है बैक आ जाइए गाइज। बैक आने के बाद एक और काम आपको कर लेना है, यहाँ पर आपको दिख रहा है कॉलर आईडी, कॉलर आईडी पर आइए। कॉलर आईडी पर आने के बाद जो है यहाँ पर देख पाएंगे ये भी सेटिंग ओपन हो रही है। इस कॉलर आईडी को जो है आपको डिसेबल नहीं रखना है, इसको आपको अनेबल करना है। उन दोनों को डिसेबल करके यहाँ पर इसको अनेबल रखना है। अगर आपकी बंद होगी तो ऑन कर लीजिए। यहाँ पर इतना करने के बाद, ऑन करने के बाद जो है बैक आइए और यहाँ पर आप देख पाएंगे गाइज, अब मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आपको जो है किसी एक नंबर से कॉल नहीं आ रही है या फिर कई तीन चार नंबर है उनसे कॉल नहीं आ रही है, बाकी सभी नंबर से आप बात कर पा रहे हैं, या फिर कोई एक बंदा हो सकता है उससे आप जो है कॉल नहीं उठ, उसकी कॉल जो आपके पास नहीं लग पा रही है, तो ऐसे में जो है ब्लॉक का काम होता है कि जो है आपने उसका नंबर जो है ब्लैक लिस्ट में डाल दिया है या फिर गलती से आपसे डल गया है, तो उसके केस में भी आप एक काम कर सकते हैं। यहाँ पर सेटिंग में आइए, यहाँ पर आप ब्लॉक लिस्ट का ऑप्शन देख सकते हैं, यहाँ पर ओपन, इसको ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद गाइज यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा ब्लॉक लिस्ट।
आप यहाँ पर अपना नंबर चेक कर सकते हैं कि आपने किसी का नंबर ब्लॉक तो नहीं किया हुआ। ब्लॉक नंबर पर जाइए और यहाँ पर आपको नंबर देखने को मिल जाएगा, उसको जो है यहाँ से सेलेक्ट करके डिलीट कर सकते हैं नंबर को, या फिर डायरेक्टली एक काम कर लीजिए, अगर आपका कोई भी नंबर ब्लॉक हो तो यहाँ पर ब्लॉक लिस्ट का है, इसको ऑफ कर दीजिए। अगर आपका नंबर उसमें पड़ा भी है तो यहाँ पर ब्लॉक लिस्ट ऑफ हो जाएगी। आपको ये काम करना है गाइस, ठीक है। और यहाँ पर आपको नंबर देखने को मिल जाएगा। बस दोस्तों इनकमिंग कॉल से रिलेटेड यही आपको अगर प्रॉब्लम आ रही है तो यही काम कर लेना है। अगर आपको किसी एक नंबर से आ रही है तो ब्लॉक लिस्ट में चेक कर लीजिए, या सभी नंबर्स में आ रही है तो या फिर जो है सेटिंग मैंने आपको बताई है वो सेटिंग्स कर लीजिए। बस दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.